सो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर। सो दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी शानदार होने वाला है, काफ़ी शानदार टॉपिक के ऊपर है, जिसका नाम है FEBONACCI RETRACEMENT। आप सभी का एक बार बार क्वेश्चन आता है कि सर हम कैसे पता करें कि मार्केट यहाँ से रिवर्स होने वाला है, आप कैसे पता कर लेते हो कि यहीं से रिवर्स होगा, यहाँ से आप रिवर्सल ट्रेड बना लेते हो। सो देखो, ये एक FEBONACCI टूल है जो आपको कंफर्मेशन देता है। हंड्रेड परसेंट नहीं होता है बट नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट कंफर्मेशन दे देता है। तो इतना तो चलेगा मार्केट में, हंड्रेड परसेंट तो कुछ होता भी नहीं है। तो फाइनली ये एक टूल मैं आपके सामने रिप्रेजेंट करूँगा और इसके ऊपर हम बात भी करेंगे कि किस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हो और क्या होता है FEBONACCI एक्चुअल में और किस तरह से आप इसके रिट्रेसमेंट टूल से ये पता लगा पाओगे कि मार्केट यहाँ से घूमने वाला है और यहाँ से रिट्रेसमेंट लेके नया हाई बनाने जा रहा है या नया लो बनाने जा रहा है। सो देखो, यहाँ पर ये इंडिकेटर ये इसमें नहीं आएगा। आप सोचते हो कि इंडिकेटर में FEBONACCI आएगा, इसमें नहीं आता है। FEBONACCI आता है, एक टूल है, इसलिए ये यहाँ पर मिलेगा आपको सेकंड नंबर पे, फर्स्ट एंड सेकंड नंबर पे ये जो दिख रहा है ना, ये यहाँ पर क्या लिखा है, फैब रिट्रेसमेंट। इसके ऊपर आप क्लिक करोगे ये इस तरह का एक टूल लग जाएगा। ये देखो, अब इसमें होता क्या है, इसको किस तरह से लगाते हैं, इसको लगाने का और इसका काम करने का तरीका क्या है। देखो, ये एक होता है लो पॉइंट मार्केट का, मार्केट का करंट का लो और ये करंट का हाई, दोनों को मार्क कर लो। करंट का लो, ये लो हो गया मार्केट का, ये करंट का हाई हो गया। अपन ने दोनों को मार्क कर लिया, ठीक है। अब अपन ने मार्केट में इस तरह से मार्केट सीधा गया, ऐसे गया। अब मार्केट देखो, होता नहीं है कि ऐसे चला जाए एकदम सीधा, थोड़ा सा ऊपर जाएगा, फिर थोड़ा नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे, इस तरह से चलता है। जैसे ये इसने लो बनाया, ये हाई बना। अब मार्केट डायरेक्ट तो ऐसा नहीं कि ऊपर चला जाएगा, अब थोड़ा सा नीचे आएगा वापस से वो इस तरह से, फिर ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो ये हो गया रिट्रेसमेंट। ये क्या हुआ, इसका रिट्रेसमेंट हुआ। क्या हुआ, ये रिट्रेसमेंट हुआ। मार्केट ऊपर गया, ये ऊपर गया, ऊपर गया, देन फिर नीचे आया। अब नीचे कितना परसेंट आएगा, कितना आएगा, ये किस तरह से पता करें, कहाँ तक आएगा, ये कैसे पता करें, ये पता चलता है FEBONACCI से। किससे चलता है, FEBONACCI से। आइए मैं बताता हूँ आपको चार्ट के ऊपर भी। ये डाउन भी लगा सकते हैं और अप भी लगा सकते हैं, ठीक है। ये मैंने अप लगा के दिखाया है। अप में क्या होता है, लो से हाई कनेक्ट करते हैं और डाउन में हाई से लो कनेक्ट करते हैं, इस तरह से। इसको उल्टा कर लोगे तो ये हो जाएगा, ये इस तरह से, ठीक है। अब इसके अंदर आपके जो टूल होते हैं FEBONACCI, इसमें रिट्रेसमेंट बहुत ज़्यादा, मतलब रिट्रेसमेंट के लिए बहुत ज़्यादा नंबर है यहाँ पर। अब आपको कौन कौन से यूज़ करने हैं सबसे पहले वो समझ लो। जैसे मैंने ये लगाया है, अब यहाँ पर आपको बहुत सारे रिट्रेसमेंट के लिए नंबर दिख रहे होंगे कि सर हम जीरो पॉइंट टू मतलब ढाई परसेंट का लें या थ्री परसेंट का लें, फाइव परसेंट का लें, सिक्स परसेंट का लें, सेवन परसेंट का लें, मतलब रिट्रेसमेंट किस नंबर से अपन लें। तो देखो, सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट रिट्रेसमेंट होता है वो होता है जीरो पॉइंट फाइव का और जीरो पॉइंट सिक्स का। ये दोनों रिट्रेसमेंट, एक तो क्या होता है zero point five psychology number level है फिफ्टी परसेंट, देन उसके बाद एक जीरो पॉइंट सिक्स वन एट, ये क्या एक गोल्डन रेशो नंबर है। ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है। इस जोन में अपन इस तरह से एक जोन मार्क कर लो, जहाँ से भी मार्केट इस तरह से। देन यहाँ पर आपको क्या करना है, छह कैंडल स्टिक पैटर्न याद रखना है। एक हेमर हो गया, नाम बता रहा हूँ, हेमर हो गया, हरामी हो गया, एंगल्फिंग हो गया, एंड जो हेमर का उल्टा होता है शूटिंग स्टार वो हो गया। देन इसके अलावा इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार, ये छह candle stick pattern in retracement zone पर बनते हुए दिखने चाहिए आपको। आइए कुछ प्रैक्टिकल कर लेते हैं। अब कुछ अपन प्रैक्टिकल भी करके देख लेते हैं कि किस तरह से होते हैं। ये छह candle stick pattern in retracement zone के पास बनना चाहिए 0.5 टू 0.6 की रेंज में। दिखा देता हूँ मैं आपको थोड़ा सा प्रैक्टिकल भी। देखो करंट में मार्केट ने क्या किया, यहाँ देखना, ये एक लो बनाया, ये एक हाई बनाया, आप देख पा रहे होंगे। ये देखो, मैंने कोई पहले से नहीं लगा के आया हूँ, आपके सामने देख रहा हूँ। अब मैं यहाँ पर एक जोन मार्क करूँगा 0.5 टू 0.6 की रेंज में। देख लो, ये 0.5 और ये 0.6 की रेंज में मैंने जोन मार्क कर लिया। अब मैं इसको आपके सामने रिप्रेजेंट कर लेता हूँ थोड़ा सा किस तरह से काम करा। देखो मार्केट का ये लो था, मार्केट यहाँ से ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया, यहाँ आया, फिर थोड़ा सा नीचे आया, फिर ऊपर गया, देन उसके बाद 0.5 पर आया, 0.5 टू 0.6 की रेंज में आया। कौन सा पैटर्न बना आप यहाँ पर कंसिडर करो, ये कौन सा पैटर्न है, आप इसका नाम कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हो, जो मैंने छः बताया उनमें से एक है। देन मार्केट ये ऊपर चला गया। देन सेम इसी तरह से और भी आई है, एक और मैं बताता हूँ आपको, गोल्ड के अंदर एक बहुत शानदार वीकली टाइम फ्रेम पर इसी तरह का एक सीन बन रहा है। हालांकि पहले अपन अभी थोड़ा और इसी में देखेंगे, अभी क्रूड ऑयल में ही देखेंगे थोड़ा सा और। तो इस तरह से आप और देख लेते हैं थोड़े से, क्योंकि देखो प्रैक्टिस आपको दिखाना ज़रूरी है, यहाँ पर प्रैक्टिकल दिखाना ज़रूरी है। देखो मार्केट ये एक लो बनाया, एक ये हाई बना है, छोटा सा ही लो हाई बता रहा हूँ आपको, ये हाई बनाया। आप देखना कितना शानदार वर्क किया होगा यहाँ पर। यहाँ पर मैं एक जोन मार्क कर रहा हूँ zero point five to zero point six की रेंज में, ये देखो ये मैंने जोन मार्क कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखोगे ये जीरो, ये लो है, ये हाई मैंने कनेक्ट कर लिया मार्केट का हाई लो। अब मार्केट आया zero point five to zero point six की रेंज में आया। अब यहाँ पर भी कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया है, आप देख पा रहे होंगे कौन सा बना है वो आप लिख सकते हो। थ्री कैंडलस्टिक पैटर्न भी है और शूटिंग आप बताओगे वो भी नाम <laughs> और देन यहीं से देखो बूम हुआ। तो इस तरह से ये काम करता है। आइए मैं आपको और एग्जाम्पल दिखाता हूँ। ये तो ये सब अप के एग्जाम्पल हो, अब कुछ डाउन साइड के एग्जाम्पल भी आपको दिखा देता हूँ, जो डाउन साइड में भी आपको थोड़ा सा समझ में आ जाए कि डाउन साइड किस तरह से यूज़ करना है। ये तो मैंने सारे भी अप साइड के बताए आपको, कुछ डाउन साइड के लिए भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ये यहाँ से ये मान लो ये एक स्विंग हाई, ये स्विंग हाई है, इस स्विंग हाई को मैंने कनेक्ट किया स्विंग लो से, ये ये स्विंग लो है, क्या है स्विंग लो। अब मैं 0.5 टू 0.6 की रेंज में एक जोन लगा रहा हूँ इस तरह से, ये देखो ठीक है, आपको समझ में आ रहा होगा थोड़ा थोड़ा। ये हाई ला, ये हाई था इसका, ये लो था, और ये 0.5 टू 0.6 के अंदर रेंज में मैंने एक जोन बना लिया। अब यहाँ पर ही मार्केट रुका, मार्केट ऊपर से नीचे आया, ऊपर गया रिट्रेस, देन उसके बाद बूम डाउन साइड। तो ये इस तरह से काम करता है। वो छः कैंडलस्टिक पैटर्न याद कर लो, जो देखो वही बन रहे हैं, आप यहाँ देख सकते हो, जो मैंने अभी आपको छः कैंडलस्टिक पैटर्न बताए वही इस जोन में बन रहे हैं। तो ये मोस्ट ऑफ द टाइम काम करता है और इसकी एक्यूरेसी काफ़ी शानदार है। इसमें आप कोई मतलब शक नहीं कर सकते कि ये काम नहीं करता, बहुत शानदार काम करता है और बहुत एक्यूरेट लेवल देता है निकाल के। सो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बट एक मेरे एक और मेरे जो गोल्ड का है ना वो बताना चाहूँगा। गोल्ड पर डे टाइम फ्रेम के ऊपर एक काफ़ी शानदार सिनेरियो क्रिएट हो रहा है, वो आपको मैं दिखाना चाहूँगा। यदि गोल्ड का चार्ट यहाँ चल जाता है तो मैं आपको बिल्कुल दिखाना चाहूँगा। डे नहीं, वीकली टाइम फ्रेम पर चल रहा है वो सब। किस पे चल रहा है? वीकली के ऊपर चल रहा है। आप बोलोगे कि सर मतलब इससे मतलब यहाँ से बाउंस बैक लिया गोल्ड ने तो बहुत तगड़ा जाएगा गोल्ड यहाँ से। एक सेकंड रुकेगा, चलो कोई ना, अभी इसी से समझ लेते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। ये क्या है कि ये कमेंट सेक्शन के अंदर आया था कि सर मुझे FEBONACCI के ऊपर एक वीडियो चाहिए, तो इसलिए बनाया गया है। और भी आपको किसी के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप बिल्कुल कमेंट करिएगा एंड उसके ऊपर भी हम वीडियो लेके आ जाएंगे आपके लिए। और इसमें भी आपका कोई डाउट रह गया हो तो इस, इस वीडियो के कमेंट के अंदर आप लिख के भेजिएगा, उसका भी सोल्यूशन मैं आपको वहीं दे दूंगा, ठीक है। सो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। और जुड़े रहिए The Smart Trader के साथ, और जो मार्केट एनालिसिस अपलोड हुई है ना क्रूड ऑयल का वो भी देखिएगा, और नेचुरल गैस और गोल्ड और सिल्वर का भी होने वाला है उनको भी देखिएगा। So friends bye bye, take care, ध्यान रखिएगा सब अपना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।